हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे और अपने अपने घरों में मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। और मैं न्यू वीडियो लेकर आ गई हूँ किचन टिप्स, ठीक है? किचन टिप्स वीडियो और बहुत ही आप लोग को ये किचन टिप्स स्किप मत करना, बहुत ही काम आने वाली है किचन टिप्स, ठीक है? तो यहाँ पे आप लोग जैसे कि देख रहे हैं चाय पत्ती है, तो हाँ भाई चाय पत्ती है, चाय बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है चाय पत्ती को। तो चलिए आप लोग तो सोच रहे होंगे कि चाय बनाया जाएगा, तो हाँ चाय ही बनाएंगे। और यहाँ पे जैसे कि आप देख रहे हैं मेहंदी का पैकेट है, तो हम तो यहाँ पे ले लिए हैं दो पैकेट, ठीक है? तो ये पाँच का पैकेट आता है और दस का भी आता है, तो मेरे पास पाँच का था। तो बस ये हफ्ते में दो बार यूज करते हैं। ये मेहंदी है, आप लोग जानते ही हैं कि मेहंदी का इस्तेमाल बालों में किया जाता है। और यहाँ पे मेरा चाय बन रहा है, देखिए इधर चाय भी बन रहा है मेरा। तो आप लोग तो सोच ही रहे होंगे कि चाय बन रहा है, तो हाँ भाई चाय ही बना रही हूँ। और चलिए आगे आप लोग को दिखाती हूँ कि इसको हम करेंगे क्या, ठीक है? तो यहाँ पे चाय खौल रही है और खौल भी गई है सही से, देखिए कलर भी बहुत अच्छा आ गया है। तो बस इसे हमें छान लेना है। और देखिए बालों में जैसे कि बेजान हो जाता है, बाल चमक नहीं रहता है, बाल में झड़ रहा है बाल, तो इसके लिए न्यू टिप्स है जो कि आप लोग फॉलो करना, इससे बहुत ही आप लोग को फ़ायदा होने वाला है बालों में। तो देखिए ये जो है इससे बचत भी बहुत होने वाला है, क्योंकि कितने लोग ब्यूटी पार्लर जाते हैं बालों को सीधा कराने के लिए या कुछ भी बहुत तरह के हाइलाइटर कराने के लिए जाते हैं ना। तो बस घर पे ये छोटे-छोटे टिप्स हैं जो कि आप लोग फॉलो करेंगे तो बहुत ही ये आप लोग को बचत हो सकता है छोटे-छोटे टिप्स से, ठीक है ना। तो देखिए कैंची तो है जो कि kitchen में आपको रखना ही चाहिए, क्योंकि आप मसाला का पैकेट खोल रहे हो या चायपत्ती का, तो आप हाथ से खोलते हो तो फिर इधर उधर फैल जाता है। इसके लिए आपको एक छोटा सा कैंची रखना चाहिए, ठीक है, kitchen में, जैसे कि हम रखते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये जो है मेहंदी को हम दो पैकेट मेहंदी लिए हैं, तो बस इसको अच्छी तरह से मिला लेना है। तो ये है जैसे कि आप इसमें नींबू एक डाल सकते हैं, इससे चमक आएगा बाल में। और ये मेहंदी लगाना है जिससे मजबूत होगा। और फिर ये जो आप चायपत्ती का पानी देखें, इससे कलर आएगा, इतना अच्छा कलर आता है ना, क्या बताएं। बालों में आप हफ्ते में दो बार इस्तेमाल करेंगे ना तो फिर बाल आपका तो क्या देखने में लगेगा। तो देखिए ये है लोहा का कढ़ाई है, तो आप लोहा कढ़ाई में भी आप भिगो कर रख सकते हैं रात भर के लिए। और फिर सुबह शैम्पू लगाकर जैसे कि बाल सूखा तो आप इसे बालों में लगा सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद फिर धो लें अच्छे पानी से। तो चलिए ये तो मेरा टिप्स था जो कि आप लोग के साथ शेयर किए हैं। अब यहाँ पे देखिए ये टिप्स है जो कि हम कितने बार kitchen में रोटियाँ बनाते हैं तो जल जाता है रोटियाँ, देखिए कुछ इस तरीके से, और ऐसे ही रोटियाँ नहीं बनती है। तो आपको बताते हैं एक टिप्स जो कि आप लोग फॉलो करना, जैसे कि ये गरम तावा है तो पराठे बनाते हैं, कितने बार तेल चिपक जाता है तो इससे तावे में पकड़ लेता है, जो कि रोटियां सही से नहीं बनता है। तो इसे हमें थोड़ा सा कोई चीज़ से खर्च लिए हैं और इसे अच्छी तरह से हमें थोड़ा सा ठंडा ठंडा नहीं होना चाहिए, नहीं तो फिर साफ़ नहीं होगा। इसे गरम गरम में ही आप साबुन ले लें, ब्रश ले लें और इसे अच्छी तरह से रगड़ कर धो लें। तो ये जो जितने बैठे, बैठ जाता है ना, आटे का जो है वो तेल आटे तावे में जो बैठ जाता है वो सारा छूट जाएगा, ठीक है। और देखिए ये जैसे कि नॉन स्टील जैसा तावा हो जाएगा एकदम, मतलब आप जानते हैं लोहा का तावा में ही खाना बनाना चाहिए, क्योंकि लोहे में आयरन भरपूर रहता है, भरपूर मात्रा रहता है इसमें। उसमें शरीर में जो है बहुत ही आयरन मिलती है लोहे के चीज़ में, कढ़ाई हो या फिर तावा हो, आप उस पर बनाते हो ना तो बहुत ही आयरन मिलती है शरीर में। तो यहाँ पे देखिए जैसे कि हम जो है रोटी को यहाँ पे बना रहे हैं तो ये नॉन स्टील बन गया है मेरा तावा। थोड़ा सा तेल देकर हम उसे, और देखिए कितना फुली फुली रोटियाँ मेरा और सॉफ्ट बनेगा, सही बनेगा। आप लोग फॉलो करना इसे और देखना, और तावा भी बहुत जल्दी साफ़ भी हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मेरा रोटी बन रहा है बहुत ही अच्छा। तो ये टिप्स जो है छोटा-छोटा किचन टिप्स, तो आप लोग फॉलो करना और देखना कितना फुला फुला रोटी बन रहा है ना, बहुत ही अच्छा रोटी बनती है इसकी तरह ऐसे करने से। और यहाँ पे देखिए ले लिए हैं लहसुन की कलियाँ, देखिए तो कुछ छीलते हैं, कितने लोग हाथ से ही ना छीलते हैं, तो कितनी बार हम लोग को kitchen में थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, जैसे कि छील रहे हैं लहसुन, कभी-कभी नाखून में घुस जाता है ये जिन लहसुन का पीछे वाला है वो, और बहुत टाइम तक दर्द भी देता है, ठीक है, जो कि kitchen में हम काम भी नहीं कर पाते हैं और फिर इतना दर्द देता है ना कि कुछ सब्जी भी नहीं काट पाते हैं, ना तो कुछ कर सकते हैं काम। तो चलिए आप लोग को एक टिप्स बताते हैं। एक ले लिए हैं चम्मच, जो कि आपको तुरंत फ़ायदा आराम मिलेगा, ठीक है, जितना भी दर्द होगा तुरंत ठीक हो जाएगा। तो यहाँ पे हम एक चम्मच ले लिए हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं स्टील का ये चम्मच है। और यहाँ पे देखिए फ्रीजर है जिसमें बर्फ़ जमता है, उसमें हम रख दिए हैं चम्मच। तो इसको हमें पूरा ठंडा होने के लिए छोड़ देना है इसमें। जब ये पूरा ठंडा हो गया है, देख लीजिए कुछ इस तरीके से, तो फिर हमें इसे निकाल लेना है और कुछ इस तरीके से हमें सेक लगाना है, जहाँ पर कि लहसुन की छीलने समय हमें मांस के अंदर जैसे कि नाखून के बीच में घुस जाता है तो फिर बहुत दर्द देता है, ठीक है। कितने बार तो ये मतलब घाव बन जाता है जो कि ध्यान नहीं देने पर बहुत बड़ा जख्म हो जाता है, ठीक है। तो ये दिन भर में आप दो तीन बार इससे सेक देंगे, दो तीन बार बहुत। तो देखिए ये जो नेल पेंट है हम मार्केट से लेकर लेकर आ जाते हैं और फिर यहाँ पे घर में लाकर रख लेते हैं। तो चार तरह की नेल पेंट तो कभी-कभी कलर कर कर रख देते हैं या कभी कदाल नहीं खुल पाता है ना, जैसे कि बहुत टाइट से बैठ जाता है ये ढक्कन। तो देखिए बहुत ही आसान तरीका है जो कि हम बता रहे हैं आप लोग को, कितना आसान तरीका है, टिप्स है ये जो कि आप लोग फॉलो करेंगे बहुत जल्दी है ये खुल जाएगा ढक्कन, ठीक है। तो देखिए जैसे कि होता है ना, हम लोग कलर किए, कहीं जल्दबाजी जाना है, फिर कलर करना है तो नहीं खुलता है ढक्कन, हम लोग परेशान हो जाते हैं कि कैसे खोलें। तो बहुत ही आसान टिप्स है जो कि आप लोग के साथ हम ये शेयर कर रहे हैं। तो देखिए थोड़ा सा आप एक माचिस ले लीजिए, ठीक है। और ये माचिस को जलाकर थोड़ा सा इसे आग के पास रखना है, ज़्यादा देर नहीं, थोड़ा देर, बस सिर्फ थोड़ा देर। और उसकी वजह से वो देखिए बहुत ही आसान तरीके से ये पेंट खुलकर तैयार हो जाएगा। ये जो ढक्कन है ना, बहुत ही आसान तरीके से खुल जाएगी। तो I hope आप लोग को ये वीडियो पसंद आया होगा। लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। न्यू है तो आज का वीडियो यहीं तक था फ्रेंड्स। कल का न्यू वीडियो में न्यू टिप्स के साथ मिलती हूँ, तब तक के लिए बाय बाय।